जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Wisdom Education पे। आज 24th April 2021 है। दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण का कंप्लीट न्यूज़ एनालिसिस करेंगे। आज का न्यूज़ एनालिसिस काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, खास करके नए सब्सक्राइबर के लिए या नए लोग जो यूपीएससी और STATE PCS की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। आज का हमारा फोकस है कि किस तरह से दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण को हम पढ़ें, कितना पढ़ना चाहिए और कितना छोड़ना चाहिए, किस न्यूज़ को हम पढ़ें, किस न्यूज़ को हम छोड़ें, ये आपके लिए अधिक इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण को हम किस तरह से यूपीएससी के लिए पढ़ सकते हैं, STATE PCS के लिए पढ़ सकते हैं या वनडे एग्जाम के लिए पढ़ सकते हैं। दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण को किस तरह से हम Prelims के लिए पढ़ सकते हैं, Mains के लिए पढ़ सकते हैं और Interview के लिए पढ़ सकते हैं, ये सारे पर्सपेक्टिव पे आज हम डिस्कस करेंगे। देखो, बेसिकली आपको ये समझना होगा कि किस तरह से आप न्यूज़ को, जो वर्तमान का न्यूज़ है या आज का न्यूज़ है, उसको किस तरह से अपने स्टेटिक पोर्शन से कोरिलेट कर सकते हैं। कोरिलेशन सबसे अधिक इंपॉर्टेंट है। किस तरह से इस न्यूज़ को आप अपने हिस्ट्री के बुक से कोरिलेट कर सकते हैं, ज्योग्राफी से कोरिलेट कर सकते हैं, इकोनॉमिक्स से कोरिलेट कर सकते हैं, इंटरनेशनल रिलेशन से कोरिलेट कर सकते हैं, पॉलिटी से कोरिलेट कर सकते हैं। जितना आप अधिक कोरिलेट करके समझोगे उतना ही बेहतर आपके लिए होगा। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। उससे पहले हमारे चैनल पे नए हैं तो Subscribe कर दें, अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ इसे शेयर कर दें। कोई क्वेश्चन पूछना है, कोई सुझाव देना है तो करम, आ, जो कमेंट सेक्शन है वहाँ पे सुझाव दे सकते हैं, क्वेश्चन पूछ सकते हैं। आज र्टवेंटी April है। र्टवेंटी April में जो है भारत के इतिहास में तीन महत्वपूर्ण घटना होती है। एक तो 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को, 24 अप्रैल यानी आज ही के दिन उन्नीस सौ तिरानवे को जो है वो तिहत्तरवां संविधान संशोधन पास होता है, इसलिए आज राष्ट्रीय पंचायती वर्ष दिवस मनाया जाता है। पंचायती राज दिवस आज मनाया जाता है, राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस मनाया जाता है 24 अप्रैल को, क्योंकि इसी दिन उन्नीस सौ तिरानवे में तिहत्तरवां संविधान संशोधन जो है पारित हुआ था। 24 अप्रैल 1973 को सचिन तेंदुलकर जो हमारे देश के भारत रत्न हैं, उनका जन्मदिवस है, सचिन का जन्मदिवस है आज। और साथ ही साथ एक सबसे महत्वपूर्ण घटना जो हुई है वो भी हुई थी 24 अप्रैल 1973 को, 1973 को। आज ही के दिन केशवानंद बनाम केशवानंद भारती बनाम केरल राज्यवाद जो है उस पर सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट आया था। इसी दिन 24 अप्रैल को ही मूल ढांचा के सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया था केशवानंद भारती बनाम केरल राज्यवाद 1973 में सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। अब देखो, ये जो सुप्रीम कोर्ट बैठी थी 1973 में आज ही के दिन, वो 13 सदस्य समिति के द्वारा इसको पारित किया गया था।
मज़े की बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट में उस समय में तेरह ही जज थे और तेरहों के तेरह जज जो है इस निर्णय में बैठ कर इन्होंने सब मिल के इस निर्णय को सुनाया था और सभी मिल करके मूल ढांचा के सिद्धांत को प्रतिपादित किया था। तो हो सके तो जाकर के मूल ढांचा के सिद्धांत को पढ़ लेना आज अपने स्टेटिक बुक से। लक्ष्मीकांत की किताब में स्पष्ट दिया हुआ है कि क्या है मूल ढांचा के सिद्धांत। आर्टिकल 13 और आर्टिकल तीन सौ अड़सठ के बीच के विवाद ने जन्म दिया था मूल ढांचा के सिद्धांत को। मूल ढांचा के सिद्धांत का बेसिक यह है कि संसद संशोधन कर सकती है, संविधान के किसी भी प्रावधान में संसद संशोधन कर सकती है, मौलिक अधिकार में संशोधन कर सकती है, अन्य कहीं भी संशोधन कर सकती है, लेकिन संसद कुछ ऐसा संशोधन नहीं करेगी जिससे संविधान के मूल ढांचा प्रभावित हो, राइट। तो बाकी डिटेल से जो है आप पढ़ लेना अपने लक्ष्मीकांत के बुक में। देखो फर्स्ट पेज पे एज सच कोई खास न्यूज़ नहीं है। इस न्यूज़ के एक बार देख सकते हैं कि जर्मनी से तेईस ऑक्सीजन उत्पाद संयंत्र एयरलिफ्ट करेगा भारत। इसको लेकर के एडिटोरियल भी दिया हुआ, वहाँ पे हम डिटेल से डिस्कस कर देंगे, राइट। तो वहाँ पे मैं डिटेल से इसको लेकर के डिस्कस कर दूंगा। अब देखो ये जो न्यूज़ है, इस न्यूज़ को थोड़ा मैं बड़ा कर रहा हूँ। अस्सी करोड़ लोगों को मुफ्त अनाज देगी सरकार। सरकार किस योजना के तहत देगी? सरकार छब्बीस हज़ार करोड़ का एक पैकेज दे रही है, राहत पैकेज दे रही है, और ये जो है सरकार देगी प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत। तो एक तो आपको गरीब कल्याण योजना जानकारी होना चाहिए, पिछले वर्ष ये योजना आई थी। दूसरा है कि सरकार इसे देगी पीडीएस सिस्टम के तहत, सार्वजनिक वितरण प्रणाली सिस्टम के तहत देगी, और साथ ही साथ राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन 2013 के तहत इसको क्रियान्वित किया जाएगा। तो एक तो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के बारे में पता होना चाहिए। दूसरा जो पीडीएस सिस्टम है ये काफ़ी पुराना सिस्टम है, आज़ादी के बाद ही इसको इम्प्लीमेंट किया गया था, बाद में काफ़ी संशोधन हुआ है, टारगेटेड पीडीएस आया है, अन्य पीडीएस आया है। तो पीडीएस सिस्टम जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। आपको इकोनॉमिक्स में जाकर के पीडीएस सिस्टम, सार्वजनिक वितरण प्रणाली के बारे में आपको जानकारी होना चाहिए, कब आया, कैसे आया, बाद में इसमें क्या क्या इम्प्रूवमेंट हुआ, किस किस समिति ने इसके सुधार के लिए क्या क्या रिकमेंडेशन दिया, ये बेसिक चीज़ें हैं जो आप पढ़ सकते हो। और इनफैक्ट इस न्यूज़ को देखने के बाद आपको अपने इकोनॉमिक्स की किताब में जाकर के पढ़ना चाहिए पीडीएस सिस्टम के बारे में। साथ ही साथ नेशनल फूड सिक्योरिटी मिशन, इससे भी यूपीएससी ने कई बार क्वेश्चन पूछा। लगभग 80 करोड़ लोग जो है, 50 परसेंट से अधिक, 60 परसेंट से इनफैक्ट अधिक लोग जो है पीडीएस सिस्टम के तहत, नेशनल फूड सिक्योरिटी मिशन के तहत कवर्ड हैं भारत में, राइट। तो national food security mission, PDS system, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना, ये तीन चीज़ के बारे में आपको जानकारी होना चाहिए।
इसके लिए आप नेट का भी उपयोग कर सकते हैं। जैसे पीडीएस सिस्टम तो आपको बुक में मिल जाएगा, नेशनल फूड सिक्योरिटी मिशन भी आपको बुक में मिल जाएगा, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना आपको बुक में नहीं मिलेगा, उसके लिए नेट पे सर्च करके उसका जो बेसिक प्रोविजन है उसको अपने कॉपी पे लिख सकते हैं, राइट। तो इसी तरह से आप कोरिलेट कर सकते हो। जैसे इस न्यूज़ को अगर आप देख रहे हैं तो इस न्यूज़ से आप कोरिलेट करो अपने इकोनॉमिक्स के पोर्शन, वहाँ से जाकर के आप पीडीएस सिस्टम को पढ़ लो, नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट को पढ़ लो। अब देखो यहाँ पे चीन सीमा से सटे चमोली जिले की मलारी घाटी में टूटा हिमनद। तो यहाँ पे जो एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि यहाँ पे दिया हुआ सड़क सीमा सड़क संगठन B R O, border road organisation. तो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन बॉर्डर के एरिया में जो है, जो सीमा का एरिया है, जो पाकिस्तान के साथ सीमा हो गया, चीन के साथ सीमा हो गया, वहाँ पे रोड बनाने का काम करती हैं। तो हमारा जो बॉर्डर एरिया है, जो अन्य देश के साथ हमारी सीमा लगती है, वहाँ पे रोड बनाने का काम करती हैं। अब रोड बनाने का काम करती है एन एच ए आई, राइट। लेकिन यहाँ पे नेशनल हाईवे के द्वारा रोड नहीं बनाया जाता है, यहाँ पे बी आर आई के द्वारा रोड बनाया जाता है। और ये बी आर आई जो होता है वो होता है आपको मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के तहत। तो बेसिक जानकारी बस आपको होना चाहिए, यह डिफेंस मिनिस्ट्री के तहत होता है। इस तरह का संगठन जब भी चर्चा में रहे उससे क्वेश्चन यूपीएससी पूछ लेता है। अब देखो कल जो है जिस तरह से देश में कोरोना के मैटर बढ़ रहे हैं, उसके लिए विश्व बिरादरी में चिंता भारत को बढ़े हाथ। खासकर के यूरोपीय यूनियन के देश, उन्होंने भारत की मदद के लिए हाथ बढ़ाया है। हमने देखा फर्स्ट पेज पे कि जर्मनी से जो है प्लांट जो है आयात हो रहा है इंडिया में, ऑक्सीजन प्लांट। इसी तरह से फ्रांस, यूरोपीय संघ, रूस और इनफैक्ट चीन ने भी मदद का हाथ बढ़ाया, राइट। लेकिन गौर करने वाली बात है कि अमेरिका अभी भी खामोश है। हमें क्या चाहिए? हमें चाहिए कोरोना वैक्सीन। कोरोना वैक्सीन के लिए हमें चाहिए कच्चे माल। कच्चे माल भारत के पास पर्याप्त नहीं है। वैक्सीन के लिए जो कच्चा माल है वो अमेरिका के पास पर्याप्त है, अमेरिका हमें दे नहीं रहा है। तो इसलिए जब देखो क्वाड में हम अमेरिका के साथ हैं या अन्य जगह हम अमेरिका के साथ हैं, लेकिन भारत के लोगों का सेंटिमेंट अभी भी, अगर यूएसए और रसिया को ले लिया जाए तो भारत के लोगों का सेंटिमेंट अभी भी रूस की तरफ अधिक है, अमेरिका की तरफ कम है। क्यों? क्योंकि अमेरिका कभी भी जो है नॉर्मली इस तरह का जो सिचुएशन होता है, आपातकालीन सिचुएशन होता है, उस पर खुल के मदद नहीं करता या मदद नहीं करता। आप एग्जाम्पल देख लो, 1971 का जो वार हुआ था, 1971 का जो वार हुआ था, उस वार में इंडिया और यूएसए के बीच, सॉरी इंडिया और पाकिस्तान के बीच वार हुआ था। पाकिस्तान का सहयोग कर रहा था अमेरिका और भारत का सहयोग कर रहा था रशिया। रशिया ने जो है अपने एयरक्राफ्ट भेज दिए थे, रशिया ने अपने एयरक्राफ्ट भेज दिए थे भारत के समर्थन में, वो हिंद महासागर में आ चुकी थी। लेकिन पाकिस्तान के समर्थन में जो है यूएसए ने अपना एयरक्राफ्ट नहीं भेजा था। जो सातवां बेड़ा आने वाला था यूएसए का, वो आया नहीं था समय पे, और यही कारण था कि भारत जीत गया था, राइट। तो उस समय में ठीक है, चलो अच्छा हुआ था, लेकिन आज भी अमेरिका का यही हाल है कि अमेरिका अपने सहयोगियों के साथ समय पे सहयोग नहीं करता। आज हमें ज़रूरत है वैक्सीन के कच्चे माल की, लेकिन अमेरिका दे नहीं रहा है, राइट। लेकिन वहीं दूसरी तरफ आप देखोगे रूस, यूरोपीय यूनियन और फ्रांस जैसे देश ने भारत की तरफ हाथ बढ़ा दिया है कि आपको जो चाहिए हम प्रोवाइड करेंगे। रूस ने कहा है कि आप हमारे यहाँ से जितना ऑक्सीजन ज़रूरत है हमारे यहाँ से ले जाइए। एक अच्छा कदम, एक सकारात्मक कदम है। हमारा रूस के साथ रिलेशन इससे बढ़ेगा, भारत के लोगों का सेंटिमेंट रूस के प्रति बढ़ेगा, निश्चित तौर पर बढ़ेगा। लेकिन अमेरिका के प्रति संदेह की दृष्टि फिर उत्पन्न हो गई कि अमेरिका जो भारत को अपना सबसे महत्वपूर्ण एलाई मानता है, हिंद महासागर में चीन का प्रतिगामी मानता है, वो समय पे भारत को मदद नहीं कर रहा, राइट। तो जब भी भारत और अमेरिका रिलेशन के बारे में आपको लिखना हो निगेटिव, तो आप लिख सकते हैं कि भारतीय लोगों में अमेरिका के प्रति जो है आशंका की दृष्टिकोण है, राइट। निश्चित तौर पे एक आशंका की दृष्टिकोण है कि समय पे अमेरिका मदद नहीं करता। अब देखो यहाँ पे जो है स्वामित्व योजना, एक तो स्वामित्व योजना के बारे में आपको जानकारी होना चाहिए कि स्वामित्व योजना क्या होता है कि जैसे प्रॉपर्टी है, इस प्रॉपर्टी में अगर किसी का प्रॉपर्टी है तो उसको एक कार्ड मिलेगा कि हाँ ये कार्ड है, इस कार्ड में आपका सारा डाटा दिया गया है, इस कार्ड में ये जो प्रॉपर्टी है इस पूरा प्रॉपर्टी का डिटेल है, तो यानी ये आपके प्रॉपर्टी है, ये कार्ड इस बात का प्रूफ है। उसी के लिए स्वामित्व योजना आया था, जिसकी आज ई प्रॉपर्टी कार्ड की शुरुआत करेंगे प्राइम मिनिस्टर मोदी। बाकी इस पेज पे कोई खास न्यूज़ नहीं है। पेज नंबर फोर्थ पे जो है कोरोना का न्यूज़ होता है जो बहुत अधिक इंपॉर्टेंट नहीं होता आपके लिए, ये भी इंपॉर्टेंट पेज नहीं है। बिजनेस का पेज काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। दूसरी लहर में 1.5 लाख करोड़ रुपए डूब चुका, अभी तक इतना डूब चुका है, अधिक इंपॉर्टेंट नहीं है, बस एक बार आपकी निगाह होनी चाहिए। कोरोना का जो दूसरा लहर है वो देश के इकोनॉमी के लिए काफ़ी नुकसानदेह है और यही कारण है कि डेली आप पढ़ते हुए कुछ ना कुछ जो रेटिंग एजेंसी है भारत के विकास दर घटा रही है। प्रत्येक दिन कुछ ना कुछ रेटिंग एजेंसी आती है जो भारत के विकास दर घटा रही है, क्योंकि वर्तमान में कोरोना महामारी के कारण 1.5 लाख करोड़ रुपए डूब चुका है।
अब देखो यहाँ पे एक जो है एक इम्पॉर्टेंट न्यूज़ है। देश में कोरोना चल रहा है, देश में महामारी चल रही है, 2020 में भी महामारी के दौर से देश गुजर चुका है। तो ऐसे कंडीशन में देश को जीडीपी का नुकसान हो रहा है। काफ़ी निगेटिव हमारी जीडीपी रही है, 7.7% पिछले वर्ष निगेटिव जीडीपी थी भारत की। बावजूद इसके भारत का फॉरेक्स रिजर्व क्यों बढ़ रहा है, विदेशी मुद्रा भंडार क्यों बढ़ रहा है, इसको आपको समझना होगा। और आज का न्यूज़ है कि फिर विदेशी मुद्रा भंडार 1.193 अरब डॉलर बढ़ गया है और ये अब हो गया है 190 बिलियन डॉलर। कुछ दिन के बाद ये 600 बिलियन डॉलर हो जाएगा। 590 बिलियन डॉलर हो चुका है, 600 बिलियन डॉलर भी हो जाएगा। तो सबसे पहले तो आपको ये जानना चाहिए कि विदेशी मुद्रा भंडार के तहत क्या-क्या आता है। देखो, विदेशी मुद्रा भंडार के तहत चार चीज़ें आती हैं जो आरबीआई के पास होता है विदेशी मुद्रा भंडार भारत का। पहला तो आता है विदेशी परिसंपत्ति, जैसे विदेशी मुद्रा हो गया, डॉलर हो गया, खास करके यूरो हो गया, राइट। तो ये सब मुद्रा जो हो गया वो विदेशी मुद्रा का पार्ट हो गया, बॉन्ड हो गया, डिबेंचर हो गया, शेयर हो गया। तो विदेशी परिसंपत्ति एक पार्ट है विदेशी मुद्रा भंडार का। दूसरा है गोल्ड रिजर्व। जितना अधिक हमारे पास गोल्ड रिजर्व होगा उतना ही देश जो है स्टेबल होगा, राइट। तीसरा है आईएमएफ के रिवर्स रिजर्व कोष, और चौथा है स्पेशल ड्राइंग राइट, ये भी आईएमएफ का करेंसी इसको कहा जाता है। तो ये चारों चीज़ मिला के होता है विदेशी मुद्रा भंडार, राइट। अब देखो विदेशी मुद्रा भंडार को बढ़ने का क्या कारण है। पहला सबसे इम्पोर्टेंट फैक्ट है कि हमारा विदेशी व्यापार घाटा कम हुआ। विदेशी व्यापार घाटा जितना होता है, जितना अधिक होगा उतना हमें विदेशी मुद्रा भंडार जो है उसको कम करना होगा, यानी उतना डॉलर हमें इन्वेस्ट करना होगा। हम तेल मंगाते हैं, मान लो सऊदी से तेल मंगाते हैं, तो सऊदी से तेल मंगाते हैं तो उसके बदले हम सऊदी को डॉलर देते हैं। सऊदी को हम डॉलर देते हैं तो हमारा विदेशी मुद्रा भंडार कम होता है, राइट। तो जितना व्यापार घाटा कम होगा उतना ही हम सक्षम होंगे, उतना ही हमारा विदेशी मुद्रा भंडार बढ़ेगा। दूसरा कारण है कि एफडीआई काफ़ी अधिक आया। मुझे लगता है कि इस वर्ष का अगर टोटल जब डाटा आ जाएगा, आप डाटा देखना 2020-21 का, अभी डाटा हमारे पास नहीं है, लेकिन डाटा देखना अभी तक ऑल टाइम हाई विदेशी एफडीआई भारत में आया। गूगल जैसी कंपनी, फेसबुक जैसी कंपनी ने भारत में अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट किया था, राइट। तो एफडीआई आया, एफडीआई आने का मतलब है कि हमारे पास विदेशी मुद्रा भंडार बढ़ा। तीसरा है कि गोल्ड का दाम बढ़ा। जो सोना है हमारे पास, रिजर्व सोना है, उस सोना का दाम अपने आप बढ़ गया। क्यों? क्योंकि मान लो हमारे पास 100 टन सोना है, अब मान लो एक टन सोना का कीमत है एक करोड़ रुपया, पहले था, अब एक टन सोना का कीमत हो गया है पाँच करोड़ रुपया। तो हमारे पास जो सौ टन सोना था पहले उसका कीमत था पाँच सौ करोड़ रुपया, अब हो गया पाँच हज़ार करोड़ रुपया। तो ये रखे रखे कीमत बढ़ गया क्योंकि विश्व बाजार में गोल्ड का कीमत बढ़ गया, राइट। तो ये बेसिकली तीन चार रीजन है कि हमारे पास जो है विदेशी मुद्रा भंडार बढ़ रहा है। अब देखो फरवरी में ई एस आई सी से जुड़े ग्यारह पॉइंट फाइव एट लाख करोड़ लोग, क्या मतलब है ग्यारह करोड़ लोग अगर जुड़े हैं, सॉरी ग्यारह लाख लोग जुड़े हैं अगर इससे, तो इसका क्या मतलब है? तो एक तरह से सोशल सिक्योरिटी यह है, राइट। देखो ई एस आई कर्मचारी राज्य बीमा निगम द्वारा प्रशस्ति है, यानी इसके द्वारा कर्मचारी बीमा राज्य निगम के द्वारा जो है इसको रेगुलेट किया जाता है। और यहाँ पे बेसिकली क्या होता है कि मान लो किसी कंपनी में आप काम कर रहे हैं तो आपके अकाउंट से भी कुछ पैसा कटेगा। टोटल 6.5% ई एस आई में जो है खाते में प्रत्येक मंथ जाता है, और इससे जो है आपके, अगर आप एम्प्लॉयज़ हैं तो आपके अकाउंट से भी आपको जो सैलरी मिलेगा उससे भी 1.75% कटेगा। और जो नियोक्ता है यानी जो कंपनी का बॉस है या कंपनी का जो मालिक है उसके अकाउंट से 4.75% कटेगा। दोनों मिलाकर के 6.5% प्रत्येक महीना जो है एक पर्टिकुलर अकाउंट में जाके जमा हो जाता है, सरकार के अकाउंट में जाके जमा हो जाता है। और जब आप रिटायर करते हैं या किसी तरह की कोई परेशानी आपको होती है तो वैसे कंडीशन में एक मुफ्त पैसा आपको मिल सकता है, राइट। तो बेसिक चीज़ें हैं, लेबर मिनिस्ट्री के तहत बेसिकली यह आता है, इसके बारे में आपको जानकारी होना चाहिए, नेट पे सर्च कर सकते हैं। देखो इस पर मैंने एक अलग से वीडियो बनाया था, कट्टरपंथ के समक्ष समर्पण करता पाकिस्तान। हालांकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आ, इसके बारे में भी आपको जानकारी होना चाहिए। फ्रांस में जो है शार्ली आब्दो, जो एक वहाँ की कार्टून कंपनी है, उन्होंने एक मोहम्मद साहब पैगंबर का एक जो है आ, फ़ोटो निकाला था। उस फोटो को बहुत पहले ये घटना हुई थी, I think 2012-13 के आसपास ये घटना हुई थी। तो फोटो निकाला था, उसके बाद जो है चरमपंथी संगठन या जो कह सकते हो मुस्लिम वर्ल्ड जो है इसके आलोचना किया था। और उसके बाद जो है शार्ली आब्दो की जो जो कंपनी है उस कंपनी पे हमला हुआ, बारह तेरह लोग जो है उन्होंने मार दिया। जिस व्यक्ति ने फोटो निकाला था या कार्टून बनाया था उसको मार दिया गया। और उसके बाद जो है ये घटना फिर हुई 2020 में, पिछले वर्ष।
फ्रांस में स्वतंत्रता के नाम पे जो है वहाँ के एक टीचर के द्वारा वो कार्टून अपनी क्लास में बच्चों को दिखाया गया। वहाँ के एक बच्चे ने, जो मुस्लिम बच्चा था, उन्होंने उस टीचर को मार दिया, सर काट दिया, राइट। उसके बाद जो है फ्रांस के गवर्नमेंट ने चरमपंथी मुस्लिम के खिलाफ जो है एक्शन लिया या उनके खिलाफ जो है बयान दिया। बदले में मुस्लिम वर्ल्ड जो है, मुस्लिम वर्ल्ड जो है फ्रांस के अगेंस्ट खड़ी हो गई कि आप मोहम्मद साहब पैगंबर के कार्टून को इस तरह से नहीं दिखा सकते हैं। फ्रांस के लोग इसे जो है स्वतंत्रता के अधिकार के रूप में देखते हैं। बहरहाल इस पर हम डिस्कस नहीं करेंगे, लेकिन ये समझो कि ये मुद्दा जो है पाकिस्तान का मुद्दा इसी से जुड़ा हुआ है और इसको लेकर के मैंने एक अलग से वीडियो बनाया था, 20-25 मिनट का वीडियो है, जा कर के देख लेना। अगर आपको इशू समझना है कि क्या इशू है और क्यों इस इशू का तार पाकिस्तान से जुड़ा हुआ है, तो आपको जा कर के ये देखना होगा। वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा या टेलीग्राम चैनल पे पोस्ट कर दूंगा, एक बार जा कर के उसको देखना, उसको समझना, तभी जाकर आपको पता चलेगा कि वर्तमान का क्या इशू है। देखो, आपदा के बीच उभरता एक अवसर, तो यहाँ पे राइटर ने कुछ पॉइंट दिए हैं, लेकिन अगर इसको ब्रॉड पर्सपेक्टिव में देखो, ये एडिटोरियल दिया हुआ बेसिकली आपदा जो है, जो कोरोना महामारी है वो आपदा है, वो आपदा किस तरह से फार्मा सेक्टर में भारत को एक नया अवसर दे रहा है, ये राइटर का कहना है। यही बेसिकली इस एडिटोरियल का यही डिस्कशन पॉइंट है। फार्मा सेक्टर किस तरह से इन्हेंस्ड हो रही है उसको लेकर के दिया हुआ। लेकिन इसको ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में देखो, प्राइम मिनिस्टर मोदी ने भी कहा था कि आपदा को किस तरह से हम अपॉर्चुनिटी में बदल सकते हैं। तो अपॉर्चुनिटी में कैसे बदलें, इसके लिए जो है हर एक सेक्टर में आपदा को हम अपॉर्चुनिटी के रूप में देख सकते हैं। सोशल सेक्टर, सामाजिक सेक्टर, राजनीतिक सेक्टर, आर्थिक सेक्टर, पर्यावरण sector, economic sector, pharma sector, विदेशी व्यापार सेक्टर, अन्य सेक्टर, हर सेक्टर में जो है कहीं ना कहीं आपदा को अपॉर्चुनिटी के रूप में देख सकते हैं। और इसके लिए जब जैसे जैसे आप सोचना शुरू करोगे वैसे वैसे आपका दायरा बढ़ता जाएगा, वैसे वैसे आपको पता चलेगा। जैसे मान लो एक एग्जांपल लेता हूँ मैं, पर्यावरण का सेक्टर, आपदा किस तरह से पर्यावरण में इन्हेंस्ड के लिए सहायक हुआ, आपदा किस तरह से पर्यावरण को बेहतर बनाने में सहायक हुआ। आपने देखा होगा कोरोना महामारी के समय में जो गंगा प्रदूषण था वो काफ़ी कम हो गया था, यमुना प्रदूषण काफ़ी कम हो गया था। गंगा को हम लोग स्वच्छ करने के लिए सरकार कई परियोजना लाई, 25-30 साल से सरकार मेहनत कर रही है, लेकिन गंगा स्वच्छ नहीं हो पाया था। कोरोना महामारी के समय में गंगा अपने आप स्वच्छ हो गया। तो निश्चित तौर पे ये आपदा पर्यावरण सेक्टर के लिए एक अपॉर्चुनिटी था। इसी तरह से सामाजिक सेक्टर में देखोगे लोगों का जुड़ाव अपने माँ बाप के प्रति ज़्यादा हुआ, घर पे लोग रहे हैं, मिलजुल कर रहे हैं। स्वास्थ्य सेक्टर में देखोगे तो लोग एक दूसरे स्वास्थ्य के प्रति अवेयरनेस हुए हैं, योगा जैसी चीज़ें लोगों में ज़्यादा आई है, राइट। मैं वो डिस्कस नहीं कर रहा हूँ आज, चूँकि ये एडिटोरियल का हमारा डिस्कशन नहीं है। एडिटोरियल का हमारा डिस्कशन है कि किस तरह से इसे अपॉर्चुनिटी के रूप में बदला है फार्मा सेक्टर को बेसिकली।
लेकिन अगर आप सोचना शुरू करोगे तो इसमें हर एक सेक्टर में आपको कुछ ना कुछ पॉजिटिव पॉइंट दिखेगा जो आपदा के कारण पॉजिटिव हुआ। जैसे भारत की सॉफ्ट पावर डिप्लोमेसी बढ़ी है, राइट। देखो भारत जो है PPE kit, surgical mask, ventilator, gold medical goggles इत्यादि का सबसे बड़ा उत्पादक बन गया। हम पीपीई किट चाइना से मंगाते थे, राइट। कोरोना के समय में हम आत्मनिर्भर हो गए हैं, न सिर्फ आत्मनिर्भर हो गए हैं बल्कि विश्व व्यापार को हम निर्यात करना शुरू कर दिए हैं। चीन के बाद विश्व में सबसे अधिक पीपीई किट, सर्जिकल मास्क इसको बनाने वाला भारत बन गया। महज दो से तीन महीने में हम ये बन चुके थे। इसी तरह से मुझे लगता है कि ऑक्सीजन की जो कमी अभी जूझ रही है, भारत अब ऑक्सीजन पे काम करना शुरू करेगी और भारत विश्व का सबसे बड़ा ऑक्सीजन बनाने वाला और ऑक्सीजन एक्सपोर्टर भी बन जाएगा कुछ दिन में। अब देखो 2020-21 में जहां वैश्विक मेडिकल बाजार, वैश्विक फार्मा सेक्टर में 2% की गिरावट आई, विश्व में फार्मा सेक्टर में 2% की गिरावट आई है। भारत की फार्मा सेक्टर में निर्यात 18% बढ़ा है, लगभग 1.76 लाख करोड़ रुपए जो है एक्स्ट्रा हम फार्मा सेक्टर में कमाए हैं। दुनिया में वैक्सीन का जो है 60% निर्माण भारत में होता है। 60% दुनिया के वैक्सीन भारत बनाती है, चाहे कोरोना की वैक्सीन हो, चाहे कुत्ते काटने की वैक्सीन हो, सांप काटने की वैक्सीन हो या कोई भी वैक्सीन हो, 60% भारत के द्वारा बनाया जाता है। भारत अब तक 80 से अधिक देशों में 6 करोड़ से अधिक खुराक दे चुका है। तो इससे क्या हुआ, हमारा वैदेशिक संबंध इंप्रूव हुआ, इससे क्या हुआ, हमारा सॉफ्ट पावर डिप्लोमेसी मजबूत हुई है, राइट, अंतर्राष्ट्रीय संबंध हमारा मजबूत हुआ है। क्वाड देशों ने 2022 तक 100 करोड़ कोरोना वैक्सीन बनाने का निर्णय लिया है। क्वाड के देश जापान, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका तीनों ने मिलकर निर्णय लिया है कि भारत में 2022 तक 100 करोड़ से अधिक कोरोना वैक्सीन बनाया जाएगा। चीन से बाहर निकलने वाली कंपनियों को जो है पीएलआई योजना के तहत लाभ दिया जा रहा है। क्या होता है पीएलआई योजना की शुरुआत सरकार ने पिछले वर्ष की है। इसका मतलब होता है project link PLI, sorry project linked incentive, sorry मतलब प्रोजेक्ट आधारित इंसेंटिव। जैसे मान लो हमारे देश जो है कच्चा माल चीन से मंगाता था या अमेरिका से हम मंगाते हैं, फार्मा सेक्टर का जो कच्चा माल है, सरकार ने कंपनी को कहा एक काम कीजिए, आप यहीं पे बनाना शुरू कीजिए और आप जितना बनाइएगा, जितना बड़ा आपका प्रोजेक्ट होगा उस प्रोजेक्ट के आधार पे हम आपको इंसेंटिव देंगे, राइट। जितना बड़ा प्रोजेक्ट होगा, प्रोजेक्ट के आधार पे इंसेंटिव देने की योजना को ही कहा गया पीएलआई योजना, प्रोजेक्ट लिंक सबसे इंसेंटिव योजना, राइट।
तो रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे सरकार पचास हज़ार करोड़ खर्च कर रही है। बजट 2021-22 अगर आप देखोगे तो सरकार पचास हज़ार करोड़ खर्च कर रही है रिसर्च एंड डेवलपमेंट सेक्टर पे। इसी तरह से राइटर का कहना है कि फार्मा सेक्टर जो भारत में अभी 40 बिलियन डॉलर का है फार्मा सेक्टर, वो 2024 में 60 बिलियन डॉलर और 2030 में 120 अरब डॉलर हो जाएगा। यानी फार्मा सेक्टर गुम कर रही है देश में, बूम कर रही है। फार्मा सेक्टर आपदा के समय में एक वरदान साबित हो रही है, राइट। सबसे इम्पोर्टेंट सेक्टर हमारा फार्मा सेक्टर के रूप में एक उभर के आ रहा है। विश्व बाजार में सबसे बड़ा फार्मा सेक्टर के रूप में हमारा देश उभर के आ रहा है। कोरोना महामारी के समय में एक अवसर के रूप में फार्मा सेक्टर उभरा है, राइट। इसको एक बार खुद से पढ़ लेना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। नासा का जो है, देखो नासा में क्या हुआ था, नासा अपना मंगल मिशन भेजा, मंगल पे गया उसका मिशन। मंगल मिशन में रोवर होता है, जैसे एक गाड़ी टाइप का होता है रोवर, ऐसे होता है। तो ये चलना शुरू किया और इसी के बीच में लगा हुआ था एक हेलीकॉप्टर, जो हेलीकॉप्टर कुछ दिन के बाद बाहर निकला और हेलीकॉप्टर ने अब उड़ान भरना शुरू किया। तो रोवर क्या होगा कि मान लो पहिया लगा हुआ तो कुछ दूर चल सकता है, लेकिन हेलीकॉप्टर क्या होगा कि दूर दूर तक जा सकता है। तो दूर दूर तक जा सकता है तो ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों का वो स्टडी कर सकता है, ज़्यादा फोटो भेज सकता है, वीडियो भेज सकता है। तो इस तरह से नासा के वैज्ञानिक अधिक से अधिक रिसर्च कर सकते हैं। उसी को लेकर एडिटोरियल दिया हुआ। देखो इसको लेकर के भी हमने डिस्कस किया है कि अमेरिका जो है कच्चा माल पे निर्यात प्रतिबंध का किया बचाव। <clears throat> America की एक पॉलिसी है वर्तमान में कि सबसे पहले हम अपने देश को जो है वैक्सीनेट करेंगे, अपने कच्चा माल का प्रयोग अपने देश के लिए करेंगे, वैक्सीन के लिए जो कच्चा माल है उसका प्रयोग अपने देश के लिए करेंगे, फिर हम दूसरे देश को देंगे। जबकि अमेरिका के सांसद का कहना है कि आपके पास पर्याप्त कच्चा माल है, पूरे देश को आप वैक्सीनेट कर सकते हैं, भारत को दीजिए, अभी भारत को ज़रूरत है। लेकिन बावजूद इसके अमेरिका की अभी उदासीनता दिख रही है जो भारत अमेरिका संबंध को प्रभावित कर सकता है। निश्चित तौर पे देखना आप नकारात्मक रूप में ये संबंध को प्रभावित करेगा। भारत आने वाले समय में हिचकेगा अमेरिका से खुल के इस तरह से किसी भी तरह का कारोबार करने के लिए या खुल के भरोसा कायम करने के लिए। कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर बहुत ज़रूरी है, जो एक डेफिसिट क्रिएट होगा, ट्रस्ट डेफिसिट भारत और अमेरिका के बीच में क्रिएट होगा इस घटना के बाद।
देखो, इस पे हमने डिस्कस किया था कल भी कि सिंजियांग प्रांत में नरसंहार का प्रस्ताव पारित, ब्रिटेन के संसद में पारित हो गया। सिंजियांग प्रांत वही प्रांत है जहां रोहिंग्या को लेकर के, सॉरी, उइगर को लेकर के अत्याचार होता है। 40 लाख से अधिक उइगर मुसलमानों को जेल डाला गया है। उइगर मुसलमान रोज़ा नहीं रख सकते हैं, उइगर मुसलमान दाढ़ी नहीं रख सकते हैं, उइगर मुसलमान अपना मुस्लिम नाम नहीं रख सकते हैं। इसको लेकर के विश्व के मुस्लिम देश खामोश है। पाकिस्तान में तो कुछ बोलता ही नहीं है। पाकिस्तान जो फ्रांस के खिलाफ इतना बड़ा मूवमेंट छेड़ दिया है, वो 40 लाख से अधिक जो मुस्लिम, उइगर मुस्लिम जो चीन में प्रताड़ित हो रहे हैं, चीन में जेल में रखे हुए हैं, उसके बाद लाखों ऐसे मुस्लिम हैं, करोड़ों ऐसे मुस्लिम हैं जो दाढ़ी नहीं रख सकते हैं, जो मुस्लिम नाम नहीं रख सकते हैं, जो अभी रोज़ा के समय में रोज़ा नहीं रख सकते हैं, उसके खिलाफ वो लोग कुछ नहीं बोल रहा। इनफैक्ट भारत के मुस्लिम भी इस पर खामोश हैं, राइट। जो ऐसा नहीं करना चाहिए, भारत के मुस्लिम को भी खुल के बोलना चाहिए। हो सके तो दिल्ली हाई कमीशन, जहाँ पे चीन का हाई कमीशन है दिल्ली में, वहाँ पे जाकर विरोध करना चाहिए। देखो, म्यांमार ने बुलाया गया आसियान का जकार्ता समिट विवादों में घिरा। क्यों विवाद में घिरा? जकार्ता में आसियान का समिट होने वाला विवाद में क्यों घिरा? क्योंकि जकार्ता समिट में म्यांमार को जो सेनाध्यक्ष हैं, जो म्यांमार के सत्ता पे काबिज हो गए हैं, म्यांमार के लोकतांत्रिक सरकार को हटा करके म्यांमार सेना काबिज हो गई है, उसको बुलाया गया, राइट। अब देखो यहाँ इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट आसियान समिट जब होगा, राइट, उसका जो आउटपुट आएगा, उसका जो रिजल्ट आएगा, उसमें जो घोषणा पत्र आएगा, वो घोषणा पत्र आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। फिलहाल आपके लिए आसियान अधिक इंपॉर्टेंट है। एक तो आसियान जाकर के पढ़ लेना, आपको बुक में मिल जाएगा आसियान की उत्पत्ति कब हुई थी, इसका क्या उद्देश्य है वगैरह वगैरह। दूसरा, भारत आसियान संबंध क्यों महत्वपूर्ण है। तीसरा है कि भारत की लुक ईस्ट नीति कब आई थी और लुक ईस्ट नीति को प्राइम मिनिस्टर मोदी के द्वारा एक्ट ईस्ट नीति में बदल दिया गया, एक्ट ईस्ट नीति के रूप में बदल दिया गया, जहां हमारे लिए म्यांमार जरूरी है। क्यों? क्योंकि आसियान का प्रवेश द्वार म्यांमार को कहा जाता है। भारत के लिए आसियान का प्रवेश द्वार म्यांमार है, राइट। तो भारत म्यांमार संबंध, भारत आसियान संबंध, आसियान भारत के लिए क्यों महत्वपूर्ण है, आसियान की स्थापना कब हुई थी, क्यों हुई थी, ये सारी की सारी चीज़ें आपको जानकारी होना चाहिए। स्टेटिक पोर्शन से पढ़ सकते हो। यहाँ अब करंट की आवश्यकता नहीं है, चूँकि इस न्यूज़ में कुछ खास नहीं दिया हुआ। जब रिजल्ट आएगा, जब आसियान के सबमिट हो जाएगी, उसके बाद जो घोषणा पत्र आएगा, उस घोषणा पत्र में अगर कोई डिसीजन लिया गया होगा तो वो डिसीजन आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। यहाँ से बस स्टेटिक पोर्शन आपके लिए इंपॉर्टेंट है आसियान।
ओके, इतना ही न्यूज़ था। मैंने कोशिश किया है कि न्यूज़ को कैसे पढ़ना पढ़ना चाहिए, कैसे अपने स्टेटिक पोर्शन से कोरिलेट करना चाहिए, ये चीज़ें आपको बताऊं इस न्यूज़ के माध्यम से। हालांकि डेली मैं डिस्कस कर देता हूं इस पर, लेकिन आज मैंने फोकस किया इस पर कि आप दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण को किस तरह से आप कोरिलेट करके अपने स्टेटिक पोर्शन के साथ पढ़ सकते हैं। चलिए, वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। Thank you so much. Please do like, share and subscribe. Thank you.